जय माता दी दोस्तों तो कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों फिर से हाजिर एक नई वीडियो के साथ। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि शिवलिंग पर जल किस प्रकार चढ़ाना चाहिए और कौन सा फल चढ़ाना चाहिए जिससे सारी मनोकामनाएँ पूर्ण हो जाएँ। तो दोस्तों सबसे पहले आप शिव मंदिर में जाएँ और दोस्तों शिवलिंग पर अपनी तीन उंगलियों से त्रिपुंड अवश्य बनाएँ। चंदन से लाल चंदन, पीला चंदन कोई भी यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों बेलपत्र ना हो तो जो शिवलिंग पे चढ़ी हो उसको धोकर दोबारा चढ़ाया जा सकता है। और बेलपत्र को इस प्रकार से शिवलिंग पर चढ़ाएँ। और दोस्तों शिवलिंग पे जब भी आपको जल चढ़ाना है वो भी बताऊंगी किस प्रकार चढ़ाना है। और दोस्तों इस बार शिवरात्रि पर बेर अवश्य चढ़ा के आएँ शिवलिंग पर। ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है दोस्तों, ये फ्रूट बहुत अच्छा होता है शिवलिंग पे चढ़ाना। और जल इस प्रकार से चढ़ाएं। जब भी शिव मंदिर जाएं जल इसी प्रकार से चढ़ाएं तो आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। और दोस्तों जल चढ़ाते हुए ओम नमः शिवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्याम का जप करते रहें। थोड़ा जल नंदी पर भी चढ़ाया जाता है दोस्तों। जल चढ़ाते रहें और मंत्र का जाप करते जाएं। और दोस्तों शिवलिंग पे से थोड़ा सा पानी अपने लोटे में अवश्य लेके आएं। इस जल को आप अपनी आँखों पे और मस्तिष्क पे लगाएं। उसके बाद आप भोले बाबा का आशीर्वाद लें और अपनी प्रार्थना बोलें। इससे आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। जय।